वो चलते उसके कमरे में आई, देखा तो वह प्रैक्टिस करके पानी की बोतल पीने में मसरूफ़ थी। साथ में सफ़े पे गौर कर रही थी, प्रैक्टिस कैसी जा रही है। सुबह ने सर उठाया तो मुस्कुराई तो भाभी, पहले तो लगा था बेहद आसान है, पर अब तो लगता है जैसे सब कुछ भूल गया है। बहुत कम दिन रह गए और काम बहुत ज़्यादा, ऊपर से हैरी दिल करता है सर नोच लूँ, मुझे ज़रूर हरवाएगा, अपने डायलॉग बाजी मारने लगता है और बीच में उसे हंसी आ जाती है। एक सिर्फ मैं और गुलशेर हैं अच्छा काम कर रहे हैं। वो चल कर उसके पास आई, गुलशेर कौन? अल्लाह गुलशेर को नहीं जानती आप? गुलशेर गुलशेर। वो एकदम बोलने लगी थी और फिर जैसे बोलते बोलते रुक गई। नहीं, तुम बहुत से लोगों का मुझसे जिक्र नहीं करती। कुछ लोग ज़रूरी नहीं होते जिनका जिक्र किया जाए। वो सामा को याद करते हुए गुस्से से बोली, एक तो एक बार भी नहीं पूछा। मामा की बात याद है तुम्हें? समरन ने बड़े आम से लहजे में कहा था। जी क्या कहा था उन्होंने? लड़की हर बात मुझे याद दिलाते हो, आप खुद भूल जाती हो। उन्होंने कहा था मैं देती हूँ सोने का नवाला और रखती हूँ शेर की नज़र। अम्मी को उसकी ज़रूरत ही नहीं होती थी, हम खुद ही सब कुछ बोल जाते थे या एक दूसरे की चुगली लगा देते। समरन हंस पड़ी, हैरा बातों को ना घुमाओ, जो दिल में है बोल डालो, मैं हरगिज़ तुम्हें डांटूंगी नहीं। समरन ने अब संजीदगी से कहा तो नूर चौंक पड़ी, क्या नूर तुम भूली नहीं हो? हाँ वो तो है, पर आपको हुआ क्या अचानक ऐसे अपने दिल का? समरन आप ही उसको कपड़े चेंज करवाएं, इसने थ्रू कर दिया है। जासमीन उसे शरारती अमीरल आंखों वाली बिल्ली को उठाया जो अपनी हरकत पर रोने के बजाय खिलखिला कर हंस रही थी और उसकी गर्दन मुंह देने गर्दन में मुंह देने लगी। कि जासमीन ने फ़ौरन समरन को पकड़ाया। समरन ने बुरा सफ़ायर को, मेरी बेटी को ऐसे ना किया करो। क्या हुआ? एक तो खाती भी इतना सा है, क्यों सफ़ो जानो? नूर सबा ने हमायत की उसकी। एक तो इस लड़की ने मुझे परेशान किया है, अभी फीड करवाया था। और हाँ जासमीन चेंज करके सबा का पार्सल पकड़ा देना, मैं उसे नहला कर लाती हूँ जल्दी से। दीन को पता चला ना मुझ पर बरसेंगे। वो ड्रेस पहनकर आईने के सामने आई। लाल रंग के अनारकली के आउटफिट में वो किसी खिली हुई गुलाब से कम नहीं लग रही थी। उसको सूट बिल्कुल फिट हुआ था। ब्रश उठाकर वो अपने बाल सेट करने लगी।
मगर उसके बाल उलझ रहे थे बीच में से। उफ, एक तो ये लंबे बाल भी अजाब हैं। उसने ब्रश में फंसे बालों को निकालना चाहा कि एक हाथ ने उसके हाथों को पकड़ा। उसने जल्दी से आईने में देखा, ग्रे सूट और ब्लू जीन्स में वो छाया हुआ लग रहा था। इतने बड़े आईने में भी उसके दराज कद से उसका चेहरा छुप गया था। क्या दो पोनियाँ बनानी है तुम्हारी? वो उसके कानों के बिल्कुल करीब बोला था। वो डर कर दरवाजे की तरफ देखने लगी। अनारकली बनने जा रही हो, स्कूल गर्ल नहीं। वो मुड़ कर नाराज़गी से कहती ब्रश लेने लगी जब उसामा ने हाथ पीछे किए। नाराज़गी सबा मैडम को सूट नहीं करती, वो तो उल्टा बदला लेती है। मैं पूरे दो दिन बदले का मुंतज़र था, मगर यहाँ तो बायकॉट किया हुआ है। मेरी मोहब्बत पर शक किया था तुमने। तुम्हें पता है उसामा, तुम हर बार मुझे हर्ट करते हो, मैं तुम्हें हर बार माफ़ कर देती हूँ। मैंने कभी किसी के साथ ऐसा नहीं किया और, हर, और बार बार तुम मेरी मोहब्बत का फ़ायदा उठाते हो। ओ तो मैं स्पेशल हूँ तुम्हारे लिए, लेकिन इसमें मेरा क्या कसूर? तुम खुद मुझे गुस्सा दिलाती हो, मेरे गुस्से को तुम्हें बचपन से मालूम है। अब मुझे तंग मत करो, वैसे भी आज मेरा मूड साथ ख़राब है, वैसे भी प्ले बहुत ख़राब जाने लगा है। वो ब्रश लेकर जाने लगी कि उसामा ने उसकी कलाई थाम ली। इजाज़त है। उसने बाल बनाने का कहा था। वो उसे कुछ कहना चाहती थी, लेकिन उसका इजाज़त है कहना बहुत अच्छा लगा था। बहुत सी चीज़ें थी उसे उसामा की पिघला के रख देती थी। उसे बेड पर इशारा करती वो अब अपने पिन्स उठाने लगी। वो नीचे बैठ गए जबकि वो ऊपर बेड पे। एक मज़े की बात बताऊँ तुम्हें, अपना काम करें आप, ये मत भूलें मैं आपसे राज़ी होगी राज़ी होंगी। असल में बाल में एक भी आप ही से असल में मैं बाल अब भी आप ही से बनवाती हूँ और वो सफ़ो जान को सुला रही हैं। वैसे इतना प्यारा नाम है उसका, तुम हाँ हाँ बिगाड़ रही हो। उसके बालों को अपनी मुट्ठी में लेता हुआ बोला। वो अपने बाजू पे लगे काम को छेड़ने लगी। उसे लगा उसामा अब तारीफ़ करेगा, अब करेगा, मगर ऐसा हो सकता था कि चिक्की कभी तारीफ़ करे। वो बाल बनाने में बेहद मसरूफ़ था। तुम्हें पता है गज़ल क्या कहती है? वो चौंकी मगर बोली, कुछ नहीं, सुन रही हूँ। वो बाल खींचते हुए बोला। उफ़। उसने तेज़ी से उसामा की टांगों पर मुक्का मारा। उफ़ ज़ालिम वैम, छोड़ दो मेरे बाल। तुम्हें ये तुम नहीं, ये तुम्हारे नहीं, ये मेरे बाल हैं। वैसे तुम्हें आज मुझे सॉरी कहना चाहिए था। किस खुशी में? वो मुड़ कर तंज़िया अंदाज में उसे देखते हुए बोली, मुझे थप्पड़ मारा था, कितनी बदतमीज़ बीवी हो। वो घूरते हुए बोला, थप्पड़ तो बहुत कम था, तुम्हारे बाल खींचने चाहिए थे, मार मार कर खून निकाल देना चाहिए था। वो अब उसके बाल बना चुका तो अचानक दस्तक हुई। वो एकदम तेज़ी से उठी। सबाबी सिमरन आप भी खाने के लिए बुला रही हैं। सबा ने गहरा सांस लिया। उसने अपने बाल नहीं देखे। उसने जल्दी से उसका हाथ पकड़ कर खींचा। अब जाओ यहाँ से, वैसे भी आज सिमरन आपी को शक शक हो गया है। वो तो शुक्र था सफ़ो आ गई। चलो यहाँ से यार, खाने पे बुला रही हैं भाभी, चलो ना। वो उसे तंग करते हुए बोला, भाभी तुम्हें खाना बना दे, तुम्हारा बना देंगी अगर उन्होंने तुम्हें यहाँ देख लिया। और कब बात करोगे आप ही से? मेरा मूड नहीं है, जब मेरी बीवी मुझे नहीं मना मनाती मैं क्यों बुला मनाऊँ भाभी को। Thank you For hair. उसने आम सी पोनी के बजाय फ़िश टेल ब्रेड, वो भी इतनी खूबसूरत देखी तो उसका मुंह खुल गया। जानता हूँ अच्छी है, बना बताने की ज़रूरत नहीं, मुझे मनाओ। उसामा जाओ, आप ही दरवाज़ा तो खोल दें। तुम जाओ, मैं आ रही हूँ। वो तेज़ी से बोली, पहले मनाओ। वह बिस्तर पर टांग पर टांग रखे बैठ गया। सबा ने उसे फिर अपने फ़ोन को देखा, तेज़ी से उठाकर म्यूज़िक में वही गाना लगा दिया जिस दिन उसामा रोया था। मान गया है बेबी, अब जाए यहाँ से। उसामा का मुंह उतर गया। तुम जैसी बच्चों वाली बीवी हो तो फिर आदमी का अल्लाह ही हाफिज़। वो तासर सर हिलाता उठ पड़ा, मगर जाते हुए उसके बाल खींच कर भागा था चिकी, मगर वो सांप किसी स्पाइडरमैन की तरह टेरेस से गायब हो गया था। समर जी, मैं आपकी बहन से बहुत मोहब्बत करता हूँ। मैं जानता हूँ मेरे पास में काफ़ी लड़कियों से दोस्ती रही है, मगर सबा को जब से देखा है, जब से जाना है, मुझे सब औरतें बेहद मामूली लगने लगी हैं। उसके आगे आप प्लीज़ हाँ कर दें, मैं सबा को जल्द अज जल्द अपनाना चाहता हूँ। उसामा लड़कियों से दूर भागता है, उसे तो एक अजीब सी एलर्जी है उनसे, गुस्सा का इतना तेज़ है क्या बताऊँ, मगर उसका दिल बेहद साफ़ है, इतना कि शायद किसी का भी ना हो। आप बेशक मुझे मार लें, मगर प्लीज़ उस पर हाथ ना उठाएं। वैसे आपकी बहन में कितना गरूर है, कोई बंदा हो तो उसे थप्पड़ लगा दे। कासिम तेज़ी से बोला, मैं उसको उसके अपनों से दूर नहीं कर सकता। जो मोहब्बत और जो ख्याल आप रख सकती हैं वो और कोई नहीं। आप ही उसामा ने कभी मुझे ऐसा वैसा हाथ नहीं लगाया। वो तो सोता भी सोफे पर था। मैं जब बेहोश हुई तो वो मुझे हॉस्पिटल लेकर गया था, मुझे कपड़े भी दिए और तो और मेरी पोनी बनाता। उसने मुझे सैंडविच भी रात को बना कर दिया था। आप ही उसने मुझे कभी मारा भी नहीं था। आप ही कासिम ने मुझ पर हाथ उठाया, मैंने उसके कपड़े गंदे कर दिए, पर मेरी गलती नहीं थी। मैंने फिर उसे बैट मारा तो आंटी ने डांटा। आपकी बहन आपके हवाले कर रहा हूँ, मेरे में अगर ज़रा भी खोट हुआ तो मुझे आपको कहने की ज़रूरत नहीं होगी। मैं नूर सबा को तलाक दे दूँगा और यहाँ से चला जाऊँगा। आप मेरी आप हमारी ड्राइवर की बेटी हैं, मुझे मत डांटे, समझे? तेरह साल कासिम से गुस्से से बोला, आप मेरी माँ की जगह मेरे लिए काबिल एहतराम। वो सफ़ायर को सुलाते अचानक जहन में उसामा और कासमा का मुवाजना करने लगी। सारी बातें उसामा के हक़ में जा रही थी। एक बात कोई एक बात उसमें गलत हो, सवाए उसके उसने नूर सबा से छोटी उम्र में निकाह किया। मेरा चिकी मेरा दोस्त चला गया, भी उसने अच्छा नहीं किया। किसने किसी ने चुटकी बजाई, कहाँ गुम है मेरी मौसम? सलाहुद्दीन ने झुककर सफ़ायर को प्यार किया और उसे प्यार से देखते हुए कहा, कहीं नहीं, यही हूँ। खामोशी हासी लग खामोश हासी लग रही हो, कहीं फिर मोहतरमा को गुस्सा नहीं आएगा? वो शरारत से बोला, आप बिना दीन। अरबाज की डेट फिक्स हो गई, उसकी सास की तबीयत ठीक नहीं है तो शादी जल्द अज जल्द रख ली। वो अब उसके चेहरे के तासुरात को जानते हुए बोला, जबकि वो बिल्कुल नॉर्मल अंदाज में सुन रही थी।
जैसे ये न्यूज़ उसके लिए न्यूज़ और शॉकिंग ना हो। डेट कब है उसकी? समरन आहिस्ता से कहा, अगले महीने की ते, तीसरी तारीख यानी दस दिन रह गए, मैं तुम्हें फोर्स नहीं करूँगा। ठीक है, मैं कल जासमीन को शॉपिंग के लिए ले जाऊँगी। नूर अपनी रिहर्सल में बिज़ी है, उसका भी बस हफ्ता रह गया, उसके बाद फ़ारग है। क्या मतलब? मतलब का क्या सफ़र अपने दादा के नहीं जाएगी और मैं मोरे को बहुत मिस कर रही हूँ। सलाहुद्दीन का मुँह हैरत से खुल के उसे यकीन नहीं आया कि समर के मुँह से निकला है। मौसम ये तुमने अभी जो बोला है दोबारा बोलना। दीन सो जाए, मुझे बहुत नींद आ रही है। मैं जैसे सोने दूंगा तुम्हें, बोलो फिर से। वो उसके पास आया और कहा, मुझे बहुत ज़्यादा वाली नींद आ रही है दीन। मौसम तुमने आज मुझे बहुत खुश कर दिया, ज़्यादा खुश ना हो दीन। वो उसकी शरारत से तेज़ी से उठी। वो बिल्कुल रेडी स्टेज पे अपनी परफॉर्मेंस का वेट कर रही थी। रबिका को देखा तो उसको एक कनीज़ के रूप में देखा, वो दंग रह गई। वाह वाह भाई वाह, क्या कहना है मैडम के। नूर ने वारिस सदके होते अंदाज में कहा। रबिका मशरकी हुस्न की तरह छिम गई। यह हारिस का बच्चा कहाँ गायब हो गया? इसे बदतमीज़ का रोल आना है। हारिस तो आज वाकई नज़र नहीं आया। क्या ये क्या कह रही हो? अगर वो नहीं आया ना, मैं कसम से उसका सर फाड़ दूँगी। ओ प्लीज़ सर वार नहीं फाड़ना। आ जाएगा, रुको मैं कॉल करती हो सकता है ड्रेसिंग रूम में हो। जब पंद्रह मिनट बाद ना आया तो सबा का गुस्से से बुरा हाल हो गया। लब को वो सख्ती से दबाए तेज़ी से स्टेज की तरफ आई तो पर्दा गिरा हुआ था। बाकी सब लोग भी मौजूद थे। फिर उसे शदीद गहरा तरीन झटका लगा। सलीम के ड्रेस में मलबूस अपने उसामा चिक्की को देखा। पहले तो वो दंग रह गई, फिर उसे सारी बात समझ आई कि हारिस क्यों नहीं आया, क्योंकि वह प्ले में दिलचस्पी नहीं ले रहा। बढ़ते हुए तेज़ी से उसके पास जाकर खूब सुनाने लगी थी कि यकदम पर्दा चाक वो सामान उसे देखा, उसके रूप में देखा। अचानक ही सबा को हंसी आई और उसे रोकने लगी। अब डायलॉग के दौरान कैसे अपनी हंसी रोकती? अच्छा खासा प्ले ख़राब हो जाएगा। ये सीन जश्न का था जहां सलीम की नज़र पहली बार अनारकली पर पड़ी थी। है तो खासा छोटा, मगर सबा को सीन काफ़ी लंबे महसूस हो रहा था। उसने अपने दोस्तों के साथ खुश गप्पों में मसरूफ़ होना था, मगर आंखों के कोने में उसामा चिक्की का अक्स था जो बिल्कुल मबहूत सा उसे तक रहा था। तो ये प्ले का हिस्सा, लेकिन उसकी आंखों की आवारफत की इतनी असल मालूम हो रही थी कि अब सबा भी अपने नज़रों का रोक नज़रों को रोक ना सकी। फिर एहसास होने पर आंखों में तनबिया की कि ओवर हो रहा है, कंट्रोल योरसेल्फ। मगर वहाँ होश में कौन था। उस छोटे से सीन ख़त्म हुआ और फ़ौरन पर्दा लहराए। सारे बैक स्टेज की तरफ गए, जबकि वो उसके पास चलते हुए आई। तुमने आखिर ठान लिया उसामा अली खान, किसी तरह मुझे हराना है। कल मैं अगर जॉब करूँगी तो तुम तो मेरे पास होगे, बाल कटवाने जाऊँगी तो मेरे हेयर ड्रेसेस ड्रेसर होगे, रेस्टोरेंट में जाऊँगी तो मेरे वेटर होगे, कार ठीक करवाने जाऊँगी तो तुम तो मेरे मैकेनिक होगे। उसामा चूँकि फिर उसने अपनी बीवी को देखा, चिक्की के माथे पर बाला इतना फ़ारग नहीं हूँ मैं। हाँ हाँ वो तो दिख रहा है, मुझे समझ नहीं आती और आप प्लानर कैसे बन गए। हाँ ज़रूर वो अमरीश पुरी वाले अंकल ने सारी जायदाद दे दी होगी। वो आगा जान के रेफरेंस पर मुस्कुरा पड़ा। जी नहीं, किसी ने मुझे कुछ नहीं दिया, सब कुछ अपने बलबूते पर किया। तुमने पहले अपने माँ बाप पर पलती रही, फिर मेरे पर और अब अपनी बहन पर। अनजाने में उसे शरारत सूझी, नहीं तो अम्मी अब्बू मुझे उठा कर फेंक देते। तुम ये सब करके दिखाते, फिर मैं तुम्हें बताती। और रही बात आप ही की, तो वो मुझसे प्यार करती हैं और उनका फ़र्ज़ है मुझे पालना, क्योंकि मेरे शौहर और मेरे माँ बाप को मेरी ज़रूरत नहीं है। वो तेज़ी से कहकर जाने लगी, पागल है ये लड़की, कहकर वो दूसरी तरफ चला गया। वो अंदर आई और राबिका सीने पर हाथ बांधे उसे पुलिस वाली नज़रों से देख रही थी। और क्राइम स्टूडेंट सबा ने उसकी गुड़ी पे अबरू उचकाया कि क्या हुआ, क्या सीन है। नेक्स्ट सीन सलीम और बख्तियार का होगा। वेट करो यार, इतने साथ भूख लग रही सबा परेशानी में नाश्ता भी नहीं किया। बात को मत घुमाओ सबा, ये सर और तुम्हारा क्या scene? O M G, are you two dating कहीं? सबा घबरा गई, इर्द गिर्द देखा और फिर अपनी मोटी दोस्त को जल्दी से उसके पास आकर बोली, चुप कर मोटी, क्या बकवास कर रही है। वो तेज़ लहजे में कहते इर्द गिर्द देखने लगी। मिसेस उसामा लिहान। एकदम किसी की आवाज़ पर वो मुड़ी, एक औरत थी, बर्गर किंग की यूनिफॉर्म में मलबूस, आर्डर पकड़े चिट पर ऊंचा बोली, मिसेस उसामा। नूरी सबा का चेहरे पे घबराहट आ गई। मिसेस उसामा, सर उसामा की भी बीवी बीवी भी आई है। हाय, सर की बीवी भी है। सर शादीशुदा है? नहीं, इतने हैंडसम पर्सनालिटी के मालिक सर शादीशुदा। मिसेस उसामा का लफ्ज़ सुनते ही सबके चेहरे पर गम के साया से लहराए, जैसे ही उसामा ने उससे किसी किस्म के वादे की हो। लहजे में तो ऐसे गहरा सदमा था कि सबा को हंसी भी आई और अपनी किस्मत पर रश्क भी आया, मगर उसामा की फजूल हरकत पर उसे ताव भी आया था। कुछ सोचते हुए वो आगे बढ़ी, हाँ हाँ मैं हूँ मिसेस उसामा, लाओ दो आर्डर, साथ भूख लग रही है। एकदम जैसे बैक स्टेज में स्कूच आ गया था। Here you go, husband ने पेमेंट तो कर दी थी क्योंकि मेरे पास अभी एक रुपया नहीं है, सॉरी कोरोना। सबके मुंह खुलकर बाहर आ गए। वो सबा को ऐसे देख रहे थे जैसे पहले बार देख रहे थे। हस्बैंड। राबिका की आवाज़ भी किसी शख्स से कम नहीं थी। सुबह शरारत से हंस पड़ी, अरे पागलों, सख्त भूख लग रही थी। सड़ती रहे उस कोच की बीवी, मैं उसकी बीवी पागल हूँ, मैं तो किसी शख्स को मुंह नहीं लगाती। सब लड़कियों की जैसे जान में जान आई, मगर राबिका अपनी दोस्त को घूरी थी जो अब बर्गर निकाल कर खाने लगी। वैसे सुबह कोच तुम्हें डांटेंगे, किसे परवाह है। वो मोहतरमा बर्गर बाद में खाना, माँ बेटी वाली सीन आ गया है। चल मोटी मेरी माँ। उसने मुंह बनाकर राबिका का हाथ पकड़ा, मगर वो बिल्कुल खामोशी से उसके साथ चल दी। कुछ तो गड़बड़ थी। खानम के हुक्म से सब खड़े अपने मेहमानों का इंतज़ार कर रहे थे। उसामा ने गाड़ी भेजी हो भी के नहीं? मोरे इन्हें देखते हुए कहने लगी, ओहो बात हो गई है, अब तो वो पहुंचने वाली भी है। पता नहीं बहुत शर्मिंदगी हो रही है खानम, उनसे नज़रें नहीं मिलाई जाएंगी।
सिदरा फूलों के हार आगे है ना। सिदरा ने अपना सफ़ेद दुपट्टा दुरुस्त किया और अपने तीन साल बेटे को फीडर पकड़ा रही थी। चार महीने पहले बेवगी की चादर ओढ़ कर वो सुनहरी हवेली अपने बेटे समेत आ गई थी, क्योंकि उसके ससुराल वाले से मनहूस लड़की को अपने साथ नहीं रखना चाहते थे, जिसकी वजह से उनका बेटा इस दुनिया से रुखसत हो गया। सोच की जहालत अब भी कायम थी, मगर सिदरा की सोच थी ये सब उसके किए की सज़ा थी। अगर वो समर के साथ ये सब ना करती तो ज़िंदगी उस पर मेहरबान होती, मगर ऐसा कैसे हो सकता है कि आप किसी को इतनी तकलीफ़ दो और आप सुख में रहो। दूसरी तरफ पलवशा भी उस घर में थी। शुरू में तो उसका कोई रिश्ता नहीं आया और वो जो अपनी खूबसूरती पर गरूर का ताज पहने सबको हकारत की नज़र से देखती थी, आज तेज़ाब से ख़राब किए हुए चेहरे पर वो तलाक का धब्बा अपने माथे पर लिए सुनहरी हवेली आ गई। दूसरी तरफ आलिया की भी कभी शादी नहीं हुई और अभी कुछ दिन पहले मौसम की तब्दीली के बाद अचानक फालिज का अटैक हुआ था। उससे पहले शुगर की बीमारी थी और वो अपना ख्याल भी नहीं रखती थी, इस वजह से उसको हो गया और वो भी अपने कमरे की होकर रह गई। मोरे तो उनका अंजाम देकर होल उठती। दूसरा हीरा बेशक नाम नादम थी, मगर फिर भी अपने अकल के बायस वो अपनी शादी के छः साल तक औलाद की खुशी से महरूम रही। और हानम को उन सब के कोई शौक नहीं लगा था, क्योंकि वो मकाफ़ात अमल पर यकीन रखती थी। ताई तो अपने बच्चों की हालत देखकर जैसे टूट कर रह गई और ताया ने भी अपने अपना आप रब के हवाले कर दिया और इबादतों में मशगूल हो गए। बहुत कुछ बदल गया था। अब सुनहरी हवेली वैसे नहीं रही थी। था तो मंज़र बेहद उदास सा, मगर उदासगी आसूदगी जो जहाँ बहुत कम पाई जाती थी वो अब इस हवेली को हिस्सा थी। अचानक सुनहरी हवेली का गेट खुला, स्याह जीप अंदर दाखिल हुई। मोरे के चेहरे पर घबराहट आ गई, मगर वो हिम्मत करती हानम के पीछे आई। ताई भी साथ ही एक तरफ स्याह बुरके में मलबूस एक खुश शक्ल औरत उतरी, जबकि दूसरे दो मर्द निकले। एक बाईस साल नौजवान खुश शक्ल लड़का था, जबकि उनके साथ गंदी रंगत के हामिल उस लड़के के वालिद उतरे। पा है। मोरे खानम ने खुशदिली से कहते उनसे मिली, वो भी मुस्कुरा कर उनसे मिली। आपका सफ़र ठीक तो रहा ना, कोई मसला तो नहीं हुआ? माज़रत चाहते गाड़ी ज़रा देर से पहुंची एयरपोर्ट। खानम ने नरमी से कहा, नहीं बिल्कुल अल्लाह का शुक्र सफ़र ठीक रहा, कोई मसला नहीं हुआ। वैसे क्या ज़रूरत थी, हम वैसे भी गाड़ी आर्डर करवा के आ जाते। नहीं फ़रहाद साहब, आप हमारे मेहमान हैं और दूसरा हमारे अपने भी तो अपनों में कैसा तकल्लुफ़। उसामा से बात हुई आपकी? मोरे ने मिसेज़ फ़रहाद से पूछा। जी, जैसे ही हमने लैंड किया सामान निकलवाते वक्त फ़ौरन उसका फ़ोन आया। हमारी आमद के औकात का उसे मालूम था। फिर फ़्लाइट का पूछने लगा और गाड़ी का बताया। बहुत प्यारा बच्चा है।
मोरे और हाने मुस्कुराई और बाकी सबसे मिलकर वो इन्हें अपने साथ ले गई। अपना सीन ख़त्म होने पर वो दोबारा आई। बर्गर ठंडा नहीं हुआ था, शुक्र निकाल कर खाने लगे। जब रबीका ने रोका, जो तुमने इस वक्त कहा था क्या वो सच है? कौन सा सच? मिसेस उसामा तुम हो। नूर ने सर उठा कर उसे घूरा, तुम्हें लगता है मैं इस सड़े हुए करेले की बीवी होंगी? सुबह हैरी अंदाज़ा हुआ। सुबह ने अपने गुस्से उतारे, वो पीछे हुआ। अरे अरे, तुम तो मेरी नज़रों से अभी ओझल हो जाओ। तुम इस चिक्की से मिले हुए हो। चिक्की? कौन चिक्की? मेरा मतलब उस कोच से। वो क्यों प्ले में था? बिल्कुल सुबह वो प्ले में क्यों था? कभी वो आर्ट टीचर, कभी वो कोच, कभी वो प्रिंसिपल और अब ये। What is this? तुम दोनों का ज़रूर कोई चक्कर है। You just dating. हम हम I am not पागल हो, जूते खाने हैं मैंने आप ही से। सुबह कह दो, जब प्यार किया तो डरना क्या। उफ, बर्गर खाकर मैंने गलती की, तुम खा लो मोटी। और हैरी अब मेरी नज़रों से निकल जाओ वरना मैं एकदम उसामा एंटर हुआ। सुबह अब ये सामने है, बोल दो वरना मैं सिमरन आप ही को बता। सर ये पता है क्या कह रही है कि हम लोगों का अफेयर है। राविका एकदम सटपटा के फिर अपने जज्बात पर काबू पाए, जबकि हैरी बिल्कुल नॉर्मल था। हाँ। उसामा के चेहरे पर मुस्कुराहट आई। सुबह ने सर उठाया और शोलावार नज़रों से उसे देखते हुए कहने लगी, जब बोल उठा, ज़ाहिर है हमारी करेक्टर्स में तो ऐसा ही है। चलो अब सुबह प्ले का वक्त हो गया। सर आप शादीशुदा हैं और आपकी बीवी भी यहाँ आई हैं। एकदम एक लड़की है, उसने खूबसूरत से उसामा को हंसते देखते हुए पूछा। सुबह ने पहले उसे घूर कर देखा, फिर अपने अच्छे नहीं बुरे बदतमीज़ हस्बैंड को देखा। हाँ बदकिस्मती से। सर हमारी परफॉर्मेंस का वक्त हो गया है। वो गुस्से से उठी और कहते हुए स्टेज की तरफ बढ़ी। हैरी हंस पड़ा। उसामा के चेहरे पर मुस्कुराहट थी। फिर वो उसके सामने आया। तुम्हें पता भी है ये कौन सा सीन है? वो एकदम चौंके, फिर उसे देखा, वो बिल्कुल झुका हुआ था। तुमने हैरी को कहा था ना? क्या कहा था? उसामा मैं आपका सर फाड़ दूंगी पूरे लोगों के सामने। फाड़ दो, मैं भी फाड़ देता अगर मुझे पता चलता। पूरे स्टेज में तुम हैरी की बाहों में मत भूलो। मैं एक पठान हूँ तो मैं शाह हूँ। वो गुस्से से उसकी आंखों में देखते हुए बोले, इतने फजूल सीन मैंने भी नहीं करवाने। मैं तो भरपूर डायलॉग और एक्शन पढ़कर आया हूँ इसमें तो। सलीम उसे बाहों में भरता और उसे चोची कंधे। उसने दूर से ही उसे मारा। उफ लड़की, मेरा क्या कसूर है? मैंने जो पढ़ा उसमें तो फुल डिटेल था। अगर तुमने सबके सामने फ्री होने की कोशिश की मैं लिहाज नहीं करूँगी। जी कि तुम मुझे रोक कर दिखाओ मैम। वो उसके पेशानी पे बिंदिया को उंगली से ठीक करने लगा। एकदम पर्दा ऊपर हुआ। अभी अभी तुम कुछ बोल रही थी, फिर अब तुम चुप क्यों हो अनारकली? मेरा आना तुम्हें नागवार हुआ। हाँ मैं मुग़ल हूँ, पठान नहीं थे तुम। उसने माइक को हल्का सा नीचे किया। वो आहिस्ता से बोले। उसामा ने घूरा, एक तो पहले ही डायलॉग भूल रहे थे, उसे ऊपर से लड़की। काश तुम्हें मालूम होता, पूरी तरह मालूम होता कि तुम चिकी हो। उसामा के चेहरे पर मुस्कुराहट आई। उसने दबाई। तुम नहीं जानती तुमने क्या कर दिया, मैं खुद भी नहीं जानता। सबा को बहुत ज़ोर की हंसी आने लगी। उफ आशिक उसामा बहुत क्यूट लग रहा था, बहुत मासूम। तुम चुप हो अनारकली, नहीं बोल रही हूँ। सबा स्टॉप इट. वो घूर रहा था। सबा को अपनी परफॉर्मेंस से ज़्यादा उसे तंग करने में मज़ा आ रहा था। मैं थक गया हूँ अनारकली। जाकर रेस्ट करो उसकी तो मैं जब उसकी बारी आई चिकी ने उसे करीब किया, हाथ बढ़ाकर वो उसे घूरने लगी, जबकि वो बेनियाजी से उसे अपना डायलॉग बोल रहा था। फिर मैं क्या समझती। नकली आंसू हिंदुस्तान का नया चांद एक चकोर को चाहता है। चकोर। सबा ने जिस तरीके से चकोर कहा था उसामा की हंसी छूट कर वो खुद पर काबू न पा सका। तो आज साबित हुआ उसामा एक बुरा एक्टर है। सबा ने हैरत से उसे तकने लगी, फिर गुस्से से बोली, उसामा आज से तुम्हारा नाम चकोर। वो हंसते हुए हर चीज़ से बेनियाज खुल कर हंसते हुए बोला। सबा ने पहली बार उसे इतना खुल कर हंसते हुए देखा था। वो अपने प्ले ख़राब होने का डर और गम भूल कर मबहूत से उसे तकने लगी। पर्दा गिरा दिया गया। क्या किया सर आपने? जैक अंदर तेज़ी से आया। I am sorry, मुझसे डायलॉग नहीं हो पाएंगे। उफ, मेरी सारी मेहनत ज़ाया कर दी। सबा गुस्से से जाने लगी कि उसामा ने उसका हाथ पकड़ा। उसने अपना सर सर से पग उतारी और हैरी को इशारा किया, तुम कभी इजहार नहीं करोगी सबा, इस बार मुझे अफसोस नहीं है। जानता हूँ इजहार से मर्द करता है और उसको ही सूट करता है। तुम्हारी हया, तुम्हारी मासूमियत, तुम्हारा बचकाना बचपना बचकानापन ने मुझे जैसे पत्थर दिल शख्स को पिघला दिया है। पता नहीं पता नहीं सही कह रहा हूँ या गलत, बस जो दिल में वो कह रहा हूँ। और घुटने के बल झुक गया। अचाक हुआ सबा को पता चल न सका। राबेका ने मुंह पे हाथ रखा देखा, मैंने कहा था इन दोनों का सीन है, तुम तो चुप करो। हैरी ने डपट कर साइड पे किया। गुस्से का तेज़ हूँ, जानता हूँ, जो दिल में आता है कह देता हूँ। थोड़ा पागल हूँ, थोड़ा जला हूँ, मोहब्बत का इजहार करना नहीं आता और आगे जाकर भी शायद ना कर पाऊँ जैसे दीन भाई करते हैं, मगर तुम मेरे दिल के हाल से वाकिफ़ हो, मुझे जानती हो। मैं ये कहना चाहता हूँ सबा, मुझे सबके सामने अपनी तमाम खामियों समेत कबूल कर लो, तुम्हारा अच्छा वाला हस्बैंड उसामा की। सबा ने एकदम मुड़कर पूरी ऑडियंस को देखा जो दम बहुत उसे एतराफ़ मोहब्बत को देखने लगी। बोरिंग लग रहा है, कोई म्यूज़िक लगाओ। हैरी ने कहते हुए तेज़ी से म्यूज़िक प्ले के पास गया। उसामा कहने को जश्न बहारा है इश्क, ये देखिए हैरान है फूल से खुशबू हवा हवा है गुलशन में छुपा है कोई रंज फ़िज़ा के चिलमन में। सारे सहमे नज़ारे हैं, सारे वक्त के दारे हैं दाड़े में। उसामा ने सामने हैरी को घूरा, कुछ ज़्यादा ही चीज़ी हो गया था जो उसकी शख्सियत का हिस्सा न था। नूर भी क्रिंज होगी तेज़ी से वो भागी। अरे ओ my God, this is so romantic Saba.
राबिका का मुंह खुल गया था और फिर तेज़ी से उसकी राह में आते हुए बोली, तुम दोनों का वाकई सीन है। ये क्या सीन सीन लगाया है, मियाँ है मेरा। ओहो हैरी बोला, तुमने लगाया था। मिर्ज़ो को सामने गुड़ से देखा दबोचा, तुमने सारा प्ले बर्बाद कर दिया और रहने दो, सब के सब बुरे एक्टर हो। बीबी आपसे ज़्यादा बुरा एक्टर मैंने कभी नहीं देखा। गुलशेर बादशाह के रूप में सुबह को बोला, तुम हर बच्चे। वो गुस्से से बोले, उसामा और हैरी ने कहकहा लगाया और तुम दोनों भी हर का बच्चा हो। उसामा को मज़ीद हंसी आई, तुम्हें ये लफ्ज़ किसने सिखाया? ये आप सब क्या बात कर रहे हैं? राबिका ने पूछा। पठान की बीवी हूँ तो क्या नहीं आता? हाय वैसे सुबह कितनी बदतमीज़ हो, सर ही तुम्हारे हस्बैंड थे, बताया नहीं। हैरी मज़े से बोला, बट फिर भी वो जब तुम्हारी गाड़ी ख़राब हो गई थी तब तुमने बोला था। उसने उसामा को देखते हुए कहा, कब? दीन भाई ने मतलब बताया, मतलब आप तुम गाड़ी को भी गधे का बच्चा कहोगी? मैं तो हाल ये कहता हूँ जो दीन भाई कहते हैं ना, उसे तुम कानों को हाथ लगाओगे। ये दीन को बरादर क्यों कह रही है? रबिका को थोड़ी बहुत उर्दू आती थी, कज़न है ये। What manner what means Simran आपी नूर हम फिर क्या आर्डर? उफ मैं कपड़े चेंज करने जा रही हूँ, वो कहकर चल पड़ी। वो अब चेंज करके बाहर जा रहा था कि एकदम किसी की आवाज़ से रुका, मुड़ कर देखा तो बोला, हाँ अलग बोलो। सर मैं क्या आपसे दो मिनट बात कर कर सकती हूँ? वो बहुत परेशान दिखाई दे रही। उसामा बीचों पर हैरियत, प्लीज़ दो मिनट के लिए इस तरफ आ जाइए। उसकी आंखें नम थी। उसामा को अजीब लगा, कुछ हुआ? वो उसके साथ चलते हुए बोला, सर क्या आप शादीशुदा हैं? वो बड़ी आवाज़ में बोली। उसामा एक मिनट के लिए चुप हो गया। बोलिए सर। ये कैसा सवाल है अलफ? वो अब संभल कर भरपूर संजीदगी से बोला, प्लीज़ सर बताइए ना। अभी तुमने देखा ये सवाल अजीब है। बहरहाल हाँ मैं नूर सबा का शोहर हूँ। एकदम कैसे अचानक आंखें बरस पड़ी तो सामने गहरा सांस लिया। जो जाता है ऐसे अलफ दिल को कौन रोक सकता है, इसलिए डांटने का कोई जवाब नहीं था। अलफ I can understand, पर यह अचानक नहीं है। मेरी और सबा की शादी को छः साल हो गए हैं। हम एक दूसरे को शुरू में चाहते भी नहीं थे। मैं तुमसे इसलिए कह रहा हूँ कि मोहब्बत शादी से पहले बिल्कुल बेमानी है, इसलिए ज़्यादा परेशान और डिप्रेस ना हो। I know तुम नहीं होगी, होता है कॉलेज यूनिक क्रश क्रश, बट तुम रो पड़ी तो मुझे ये कहना पड़ा सर ये क्रश नहीं ये मोहब्बत है। जब से मैंने आपको देखा है I can't control myself, but you have to, otherwise you have to, you have no choice. Usama अब संजीदगी से कहने लगा, आप मेरी फीलिंग को नहीं समझ सकते, आप सुबह को छोड़ दें। उसामा खामोशी से देखता रहा, फिर सर तासुब से हिलाता चला गया। सर वो पीछे, please Usama I love you. Stop it, मत किया करो ऐसे। तुम लड़कियां क्यों करती हो ऐसा, क्यों अपनी इज्जत की परवाह नहीं करती? और मैं तुम लोगों की खातिर उसे क्यों छोड़ूं जो अपने शौहर तक से इजहार करने पर झिझक पड़ी। वो बोल्ड लड़की सुबह भी स्टेज से भाग गई क्योंकि उसमें हया थी।